नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF news. नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की मुसीबतें लगातार बढ़ती जा रही हैं और अब अदालत ने राहुल गांधी के खिलाफ समन जारी कर दिया है और उन्हें court में बुला लिया है, जिसके बाद अब राहुल गांधी कटघरे में खड़े होंगे और फिर उनका हिसाब होगा। पूरा मामला क्या है आपको विस्तार से समझाएँगे और क्यों राहुल गांधी मुसीबत में फंसे हैं, किसकी वजह से फंसे हैं, यह भी आपको बताएँगे। दरअसल राहुल गांधी ने सावरकर के खिलाफ कुछ साल पहले ऐसी टिप्पणी की थी जिसके बाद उनके खिलाफ मामला दर्ज करा दिया गया और इसके बाद महाराष्ट्र के nasik जिले की अदालत ने अब राहुल गांधी को समन जारी कर दिया है। आपको विस्तार से बताते चलें कि महाराष्ट्र के nasik जिले की अदालत ने हिंदुत्ववादी विचारक विनायक दामोदर सावरकर के खिलाफ कथित आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले को लेकर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के खिलाफ दायर मानहानि के मामले में समन जारी किया है। अतिरिक्त मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट nasik दीपाली परिमल ने 27 सितंबर को गांधी को इस संबंध में एक नोटिस जारी किया और इसमें कहा गया कि एक देशभक्त व्यक्ति के खिलाफ दिया गया बयान प्रथम दृष्टया अपमानजनक प्रतीत होता है और राहुल गांधी को अब अगली तारीख को court में पेश होना पड़ेगा, जिसके बाद राहुल गांधी का निश्चित तौर पर हिसाब भी होगा। और क्या राहुल गांधी हाथ जोड़कर माफी मांगेंगे, यह भी बड़ा सवाल है, क्योंकि इससे पहले भी राहुल गांधी कई मानहानि के मामले में माफी मांग चुके हैं बिना शर्त के। तो सबसे पहले शिकायतकर्ता का दावा क्या है जिस पर आ, समन जारी किया गया है वो आपको बता देते हैं, वहां से आपको विस्तार से समझ में आ जाएगा कि पूरा मामला क्या है। शिकायतकर्ता ने दावा किया है कि राहुल गांधी के एक संवाददाता सम्मेलन और नवंबर 2022 के भाषण को सुना। इन दोनों मौकों पर अपने भाषण और दृश्य चित्रणों से वीर सावरकर की प्रतिष्ठा को जानबूझकर नुकसान पहुंचाया राहुल ने और समाज में उनकी छवि को धूमिल करने की भी पूरी कोशिश की। राहुल गांधी ने सावरकर को लेकर कहा था कि हाथ जोड़कर रिहाई के लिए प्रार्थना की थी उन्होंने और ब्रिटिश सरकार के लिए काम किया था, ऐसा आरोप राहुल गांधी ने लगाया था और शिकायतकर्ता ने यही दावा ठोकते हुए उनके खिलाफ मानहानि का केस कर दिया, जिसके बाद अब nasik की court ने राहुल गांधी के खिलाफ समन जारी कर दिया है और अदालत में पेश होने का आदेश दिया है। वहीं आपको बता दें कि इससे पहले भी राहुल गांधी कई मामलों में माफी मांग चुके हैं। आपको जानकारी देते चलें कि राहुल गांधी ने चौकीदार चोर वाले बयान पर भी बिना किसी शर्त के माफी मांग ली थी। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने चौकीदार चोर के बयान को लेकर जब वो उनके खिलाफ मामला दर्ज कराया गया तो सुप्रीम court से उन्होंने बिना शर्त माफी मांगी थी और राहुल ने अवमानना के मामले में पहले दायर किए गए दो हलफनामों में सिर्फ खेद जताया था। हालांकि उस वक्त उन्होंने चौकीदार चोर मामले में हाथ जोड़कर बिना शर्त माफी मांग ली थी, जिसके बाद अब कहा जा रहा है कि राहुल गांधी अब सावरकर के खिलाफ टिप्पणी करने के मामले में भी माफी मांग सकते हैं और जब court में वो पेश होंगे तो निश्चित तौर पर वो वही कर सकते हैं जो उन्होंने किया था चौकीदार चोर वाले बयान पर। बहरहाल जिस तरीके से राहुल गांधी के खिलाफ समन जारी किया गया है, शिकायतकर्ता ने जो दावा किया था उसके बाद court ने समन जारी किया और राहुल गांधी को अदालत में पेश होने के लिए कहा है। उसके बाद देखना दिलचस्प होगा कि राहुल गांधी आगे क्या कुछ करते हैं। फिलहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बने रहेगा हमारे साथ। नमस्कार।